सो गाइस लास्ट लेक्चर में हम लोग पार्ट वन नैनीताल का कवर कर चुके थे तो आज हम बात करेंगे पार्ट टू की। तो इसमें घोड़ाखाल से हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो गाइज़ यहाँ पर एक सैनिक स्कूल बड़ा फ़ेमस है, जिसकी स्थापना जयमल सिंह ने इक्कीस मार्च उन्नीस सौ छियासठ को की थी। और यहीं पर एक गोलू मंदिर है, बड़ा फ़ेमस है। बताया जाता है कि इसका निर्माण बाज बहादुर चंद द्वारा किया गया था। चंदवंश के शासक अगर आपने भारत सॉरी उत्तराखंड का इतिहास अगर आपने पढ़ा होगा तो बाज बहादुर चंद के बारे में पूरी डिटेल में वहाँ पर बात की गई है। तो रामगढ़ अगला आएगा तो हिमालयन आश्रम यहाँ पर है, ये ध्यान केंद्र है एक, ठीक है ना। तो गार्गी ऋषि का आश्रम और नारायण स्वामी का आश्रम यहाँ पर है। क्या है? गार्गी ऋषि का आश्रम और नारायण स्वामी का आश्रम यहाँ पर है, ठीक है ना। फ्रूट बॉल ऑफ़ कुमाऊं इसे बोला जाता है क्योंकि यहाँ पर फल ज़्यादा होते हैं। 1903 में यहाँ पर रविन्द्रनाथ टैगोर आए थे तो रामगढ़ आगमन पर जो जहाँ पर उन्हें प्रवास किया, जिस स्थान पर वो ठहरे, वर्तमान में उसे टैगोर टॉप के नाम से जो है जाना जाता है। गीतांजलि के अपने कुछ जो हैं लेख के अंश उन्होंने यहाँ पर लिखे और 1945 में आचार्य नरेंद्र नरेंद्र देव रामगढ़ में रहे और यहाँ पर उन्होंने बौद्ध दर्शन की रचना की। मीरा कुटीर भी यहाँ पर है। ये महादेवी वर्मा का घर है, जिसे आधुनिक मीरा के नाम से प्रसिद्धि है। 24 मार्च को यहाँ पर साहित्यकारों का जो होता है इकट्ठा होकर आयोजन करते हैं, साहित्यकार जो होते हैं। और यहाँ पर ये मीरा कुटी जो है संग्रहालय के रूप में इन्होंने किया हुआ है। शैलेश मटियानी पुस्तक संग्रहालय, ये भी आपको रामगढ़ में ही जो है मिलेगा, ठीक है। अब जो है भवाली की बात करते हैं तो भवाली क्षिप्रा नदी के तट पर बसा हुआ है। सर्वप्रथम अठारह में गढ़ कप्तानी बंगला यहाँ पर बना हुआ था। पर्वतीय फल बाजार के रूप में प्रसिद्ध है। उत्तराखंड विधिक अकादमी यहाँ पर है। 19 दिसंबर 2004 को इसकी स्थापना हुई। टीबी सैनिटोरियम है, यानी कि क्षय रोग का अस्पताल जो बोलते हैं, 1912 में स्थापित किया गया। राष्ट्रीय पादप एवं जैविकी अनुसंधान केंद्र भी यहाँ पर है भवाली में। जाबर महादेव का मंदिर भी यहाँ पर है। अगला है मुक्तेश्वर, तो मूक शहर या साइलेंट सिटी के नाम से इसे जाना जाता है। भारतीय पशु चिकित्सा शोध संस्थान 1890, कहीं कहीं आपको तिरानबे देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये कहाँ पर है? तो ये मुक्तेश्वर में है। अगर इसकी स्थापना किसने की पूछा जाएगा तो अल्फ्रेड लिंगार्ड के सहयोग से इसकी स्थापना हुई थी, तो याद रखिएगा। और उन यहाँ पर जो है सर्वप्रथम जो है गाइज इंपीरियल बैक्टीरियोलॉजिकल जो है इसका सर्वप्रथम नाम था, ठीक है, किसका? तो भारतीय पशु चिकित्सा शोध संस्थान का, ठीक है। लिंगार्ड घोड़े और गौ पशु में होने वाले सर्रा रोग पर शोध किए थे, ठीक है। और मुर्गियों पर रानीखेत नामक रोग के टीके की खोज भी की गई इनके द्वारा और 1924 में एडवर्ड्स ने जो है रिंडरपेस्ट नामक रोग का टीका का खोज किया था यहीं से। कंडी मार्ग बड़ा इंपॉर्टेंट है, कार्बेट पार्क के भीतर ही ये है, रामनगर से कोटद्वार के बीच में ये है और बताया जा रहा है कि अभी ये आग कुछ समय के लिए खोला जाएगा आगे आने वाले समय में। कंडी लादे कूली चलते थे, इसलिए इसका नाम क्या है, कंडी मार्ग रखा गया। जिम कार्बेट संग्रहालय ये छोटी हल्द्वानी काला ढूँगी में है। उद्घाटन इसका उन्नीस सौ पैंसठ में प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह के द्वारा किया गया था, ठीक है, इम्पोर्टेंट है। कार्बेट फॉल की बात करते हैं, काला ढूँगी में यह है, देवी स्थल बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये जो है एरीज है, आर्यभट्ट प्रेषण विज्ञान एवं शोध संस्थान है, एशिया की सबसे बड़ी दूरबीन 2016 में यहाँ पर बेल्जियम के सहयोग से स्थापित किया गया। टेलीस्कोप का व्यास तीन दशमलव छः मीटर है और उन्नीस सौ इकसठ में इसकी स्थापना हुई थी एरीज के नैनीताल में। उन्नीस सौ चौवन में वाराणसी में हालाँकि इसकी स्थापना हो चुकी थी और उन्नीस सौ इकसठ में ये नैनीताल में शिफ्ट किया गया। शीतला माता मंदिर रानीबाग में ही है जी, ये चेचक रोग की देवी बोला जाता है मंदिर को। और स्कंद पुराण में जो है इसका नाम वाहन गंधर्व है। हेड़ा खां मंदिर भीमताल ब्लॉक में आपको जो है देखने को मिलेगा। कालीचौड़ मंदिर माँ काली को समर्पित है, ठीक है। अब बात करते हैं नैनीताल के झीलों की, तो नल ताल या कमल ताल, नैनी झील, खुरपा ताल, हरीश ताल, नल दमयंती ताल, अश्व खुर के समान पाँच कोने वाला ताल है, कोहिनूर ताल, सात ताल, मलवा ताल, कलसा नदी यानी कि गोला की जो सहायक नदी है उसके तट पर यह है। गरुड़ ताल, अगला है गरुड़ ताल, ठीक है, गरुड़ ताल। अगला है नौकुचिया ताल यानी कि नौ कोने वाली झील है ये, कुमाऊं की सबसे गहरी झील है, चालीस मीटर इसकी गहराई बताया जाता है। पक्षियों के निवास हेतु सर्वोत्तम है, विदेशी पक्षी यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलेंगे जाड़ों में। भीमताल जो कि सबसे बड़ी झील है कुमाऊं की, अभी पूरी डिटेल में हम पढ़ते हैं भीमताल को अब, ठीक है। तो इसकी लंबाई सोलह सौ चौहत्तर मीटर है, चौड़ाई जो है इसकी चार सौ सैंतालीस मीटर है। कमल के लिए प्रसिद्ध झील है, आकार इसका त्रिभुजाकार है, ज्वालामुखी प्रकार की मिट्टी यहाँ पर आ, पाई जाती है। कोट टाटा का नाग मंदिर और भीमेश्वर महादेव मंदिर जो कि बाज बहादुर चंद द्वारा निर्मित है यहीं पे। और तितली संग्रहालय इसकी स्थापना फ्रेडरिक समेटा ने की थी। और गोरखा कालीन यहाँ पर छकाता गढ़ी है। विक्टोरिया बाँध ये भीमताल बाँध ही है, अठारह सौ तिरासी में बना। डिजाइन फ्रांसीसी हेनरी एसोसट ने जो है सितंबर अठारह सौ बयासी में किया। इसकी लंबाई जो है विक्टोरिया बाँध की 500 फीट, चौड़ाई सॉरी ऊंचाई जो है इसकी अड़सठ दशमलव पाँच फीट और चौड़ाई जो है तीस फीट की है।
अब आगे बात करते हैं ज्योलीकोट की। तो ज्योलीकोट जो है नैनीताल के अंतर्गत ही आएगा। तो कुमाऊं सरकारी गार्डन की स्थापना यहाँ पर की गई 1909 में। नैनी झील का गेटवे इसे बोला जाता है। मंदिर जो है यहाँ पर द कॉटेज और बारबी साहब का हाउस है। गोल्फ कोर्स यहाँ पर है, अठारह होल्स इसमें है। भारत का सबसे पुराना गोल्फ कोर्स में से एक है। कैंची धाम की बात करते हैं तो मुख्य भगवान हनुमान की यहाँ पर पूजा होती है मुख्य रूप से। वैष्णो देवी मंदिर है यहाँ पर उन्नीस सौ सत्तानवे अठानवे स्थापना हुई। बाबा नीम करोली महाराज द्वारा इसकी स्थापना हुई। कुमाऊं के फक्कड़ संत के रूप में इन्हें जाना जाता है और बाबा नीम करोली महाराज द्वारा हनुमानगढ़ी का भी निर्माण किया गया है, जो छोई में पड़ता है, रामनगर में। पंद्रह जून को विशेषकर कैंची धाम में मेला लगता है। आपने सुना होगा फेसबुक के जो सीईओ थे मार्क जकरबर्ग तो वो भी यहाँ पे विजिट किए हुए हैं। तो प्रमुख नदियों की बात करें तो दाबका नदी भवाली में, छिपरा नदी श्यामखेत में इसका उद्गम है। स्थल है, प्राकृतिक जल स्रोत से होता है, खैरना में कोस में मिलती है। अब ये जो है छिपरा नदी भवाली के तट पर बहती है, यानी कि भवाली इसके तट पर बसा हुआ है। और गोला नदी, बाकरा नदी उद्गम नैनीताल है इसका। और उधम सिंह नगर के खानपुर के पास ये राज्य से बाहर प्रवेश करती है। नैनीताल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तिथियाँ गई, इनको आपको देखना है। अठारह सौ तैंतालीस में जिमखाना बनाया, चौवालीस में सेंट जो सेंट जोन्स चर्च बना, अठारह सौ सैंतालीस में पुलिस व्यवस्था और अठारह सौ बासठ में ग्रीष्मकालीन राजधानी। अठारह सितंबर अठारह अस्सी को भयंकर भूस्खलन यहाँ पर हुआ था, जो बात पहले कर चुके हैं। अठारह सौ नवासी में बल्दिया खान रोड बनी। अठारह सौ बयानवे में यहाँ पर पहला अस्पताल रेमजी द्वारा बनाया गया। अठारह सौ छियानवे में यहाँ पर सेना का मुख्यालय बना। 2000 में हाईकोर्ट बना। 1890 में बोट हाउस क्लब की स्थापना। 1922 में बिजली यहाँ पर पहुँची और उन्नीस सौ उनतीस में गांधी जी यहाँ पर पहुँचे। सो गाइज़, ये हमारा पार्ट टू कवर हो चुका है। Thank you guys.